नमस्कार, मैं हूं अभिषेक त्यागी, आप देख रहे हैं Sports Fact. टी 20 विश्व कप में भारत की हार के बाद यह साफ था और लगभग सभी लोग इस बात को कह रहे थे कि भारतीय टीम में बड़े बदलाव होंगे, BCCI कड़े एक्शन लेगा, क्योंकि खासतौर पर जब BCCI में Soursv Ganguly बैठे हैं और भारतीय टीम के कोच, अ, बना दिए गए हैं Rahul Dravid, ऐसे में साफ था कि Team India में बड़े बदलाव होंगे और कुछ बड़े एक्शन लिए जाएंगे और वो एक्शन ले लिया गया है, वो खबर आ चुकी है। वो खबर क्या है ये भी मैं आपको बताऊंगा और उस खबर का क्या असर पड़ेगा, क्या इंपैक्ट पड़ेगा Team India पर, ये भी मैं आपको बताऊंगा। दरअसल Team India का जो चयन हुआ था वो IPL के आधार पर हुआ था, ये बात जग जाहिर है, सभी जानते हैं, क्योंकि IPL के प्रदर्शन के आधार पर ही Team India का इस बार चयन हुआ। क्योंकि अगर प्रदर्शन के आधार को देखते तो Shreyas Iyer को नंबर 4 पर मौका मिलता, लेकिन उनको नहीं मिला, उनकी जगह सूर्य कुमार यादव को मौका मिला और, अ, इसी तरह से Team India में Hardik Pandya को मौका मिला। और Hardik Pandya के फेल होने के बाद लगातार ये सोशल मीडिया पर खबरें चल रही थी, ये चर्चा चल रही थी कि आखिर IPL के आधार पर Team India का चयन क्यों होता है, जो खिलाड़ी घरेलू क्रिकेट में बेहतर कर रहे हैं उन खिलाड़ियों का क्या, जो खिलाड़ी घरेलू क्रिकेट में लगातार रन बना रहे हैं वो कहां जाएंगे। और इनमें सबसे बड़ा नाम है Sanju Samson का, क्योंकि Sanju Samson IPL में लगातार बढ़िया कर रहे हैं, घरेलू क्रिकेट में लगातार रन बना रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद भी Sanju Samson को मौका नहीं मिल रहा है। और पिछले कई दिनों से लगातार Sanju Samson को लेकर सोशल मीडिया पर ट्रोलिंग चल रही है। Sanju Samson को लोग जस्टिस लेकर, अ, उनको लगातार, अ, कर रहे हैं कि Sanju Samson को जस्टिस मिलना चाहिए और ये लगातार आवाजें उठ रही हैं। लेकिन अब BCCI भी जाग गया है और BCCI ने अब एक बड़ा फैसला लिया है। वो फैसला यह है कि अब Team India का चयन IPL के प्रदर्शन के आधार पर नहीं होगा। जी हां, अब यह साफ हो चुका है BCCI की तरफ से कि भाई अब Team India का जो चयन होगा वो IPL के प्रदर्शन के आधार पर नहीं होगा, बल्कि घरेलू क्रिकेट के प्रदर्शन के आधार पर होगा। जो खिलाड़ी घरेलू क्रिकेट में जितना बेहतर प्रदर्शन करेगा उसका ही नंबर अब Team India में मिल सकेगा, उसका ही नंबर Team India को में आएगा। यह साफ कर दिया है BCCI ने। और इस बात की उम्मीद हमें पहले से ही थी कि शायद अब Soursv Ganguly और Rahul Dravid दोनों खिलाड़ी मिलकर Team India के भाग्य के उदय को लेकर एक बड़ा फैसला लेंगे, क्योंकि Rahul Dravid के बारे में तो आप सब लोग जानते हैं किस तरह से अंडर 19 टीम को सजाया संवारा और किस तरह से उनसे प्रदर्शन करवाया Rahul Dravid ने अंडर 19 टीम से। आज अगर भारत की बेंच स्ट्रेंथ इतनी मजबूत है तो उसके पीछे Rahul Dravid का बहुत बड़ा हाथ है। और अब जब Rahul Dravid को Team India की कमान मिल चुकी है, सीनियर टीम की कमान मिल चुकी है, तो Rahul Dravid अब वहां भी पीछे नहीं हटेंगे। उम्मीद है कि Rahul Dravid के रहते हुए Team India बड़े कारनामे करेगी और उसके लिए पहला कदम उठा लिया गया है कि Team India का चयन IPL के प्रदर्शन के आधार पर ना होकर घरेलू क्रिकेट के प्रदर्शन के आधार पर होगा। और इसके पीछे की एक वजह और भी है।
वजह यह है कि अब ज्यादातर सीनियर खिलाड़ी आईपीएल खेलते हैं, घरेलू क्रिकेट कम खेलते हैं, जिसका असर घरेलू क्रिकेट पर भी पड़ता है, खिलाड़ी के प्रदर्शन पर भी पड़ता है। और अगर अब खिलाड़ी घरेलू क्रिकेट के प्रदर्शन के आधार पर Team India में जाएंगे तो आप यकीन मानिएगा कि जो सीनियर खिलाड़ी हैं वो सभी घरेलू क्रिकेट भी खेलेंगे, और अगर सब खिलाड़ी घरेलू क्रिकेट खेलेंगे तो घरेलू क्रिकेट का स्तर भी ऊपर होगा। तो इसीलिए BCCI का यह फैसला बहुत बेहतर है, Team India के लिए बेहतर है, और उम्मीद करेंगे कि अब Team India का भाग्योदय होगा, Team India आने वाले टी 20 विश्व कप में बेहतर प्रदर्शन करेगी, उसके बाद में 2023 में फिफ्टी फिफ्टी ओवर का विश्व कप होगा उसमें बेहतर प्रदर्शन करेगी। और ये एक फैसला खिलाड़ियों के लिहाज से, टीम के लिहाज से बहुत बेहतर बताया जा रहा है। आप इस फैसले को किस तरह से देखते हैं कि अब आईपीएल के आधार पर टीम का चयन नहीं होगा बल्कि घरेलू क्रिकेट के आधार पर Team India का चयन होगा, इसको आप किस तरह से देखते हैं हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। और BCCI में अब जब Rahul Dravid और Soursv Ganguly की जोड़ी बन चुकी है तो इस जोड़ी का Team India को कितना फायदा होगा यह भी आप हमें कमेंट करके बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करिएगा, शेयर जरूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा, क्योंकि जब भी हम कोई वीडियो आपके लिए लेकर आएंगे तो उसकी जानकारी आपको मिल जाएगी।